Hi friends, welcome to another English lesson with ABHISHEK SIR. दोस्तों I hope you started speaking English. आपने English बोलना शुरू कर दिया है और आपको वीडियोस देखकर मज़ा भी आ रहा है। दोस्तों यदि आप इस चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर दीजिए ताकि फ्यूचर में आने वाले सारे वीडियोस का आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले और आप कोई भी वीडियो मिस ना करें। चलिए शुरू करते हैं आज के इस वंडरफुल सेशन को। दोस्तों लास्ट क्लास में हमने सीख लिया था कि हम किस तरीके के सेंटेंसेस लाइफ में बोलते हैं। There are two varieties of sentences, एक एक्शन सेंटेंस और दूसरा नो एक्शन सेंटेंसेस। अब आपने देखा कि मैं बोल रहा हूं there are, there are two varieties, there are two types of no action sentences और there, there are two types of sentences in any language. अब आपके दिमाग में आ रहा होगा सर ये देयर कहां से आ गया। दोस्तों English में देयर आप पहले से जानते हैं और देयर का इस्तेमाल करना भी जानते हैं। बचपन से सीखा था कि देयर का मतलब वहां, लेकिन अभी जो मैं आपको सिखाऊंगा उसे सुनकर न केवल आप खुश महसूस करेंगे बल्कि you will be full of joy, आपको मजा आ जाएगा। दोस्तों देयर का मतलब होता है वहां, लेकिन यदि मैं आपको एक सेंटेंस बोल के दिखाऊं there was a lion, तो अब इसका हिंदी में अर्थ क्या निकलता है? There was a lion मतलब एक शेर था। अब इसमें वहां तो कहीं नहीं आया। There was a jungle, there was a forest, there was an old lady in a village, यानी एक जंगल में एक बूढ़ी महिला रहती थी। अब इसमें भी वहां नहीं आया। इनफैक्ट दोस्तों देयर का एक इस्तेमाल होता है जब हम उसे वहां के लिए इस्तेमाल करते हैं, लेकिन जनरल लाइफ में देयर का बहुत ज्यादा इस्तेमाल है। अब देयर का कहां इस्तेमाल करते हैं दोस्तों? जब कभी भी हम कहीं पर भी किसी भी चीज का होना या किसी चीज का ना होना बताएंगे तो आप देयर का यूज करेंगे। अब समझते हैं कैसे। सोचिए आप जिस रूम में बैठे हैं उसमें कुछ ना कुछ चीजें हैं। अब उन चीजों का होना यदि हमें बताना है तो हम देयर से सेंटेंस बनाएंगे। यदि हमें बताना है कि कोई चीज नहीं है तो भी हम देयर से ही सेंटेंस कहेंगे। अब फॉर एग्जाम्पल आप मुझसे कहने लगे सर बंदर, मतलब आपके पीछे कहीं कोई क्लास में बंदर आ गया है या जहां पर आप बैठे हैं वहां पे एकदम से बंदर आ जाए और आप कहें मम्मी बंदर, मम्मी बंदर, पापा बंदर, तो दोस्तों क्या मतलब निकल रहा है? आप पापा को बंदर नहीं कह रहे या मम्मी को बंदर नहीं कह रहे या सर को बंदर नहीं कह रहे, आप ये बता रहे हो कि बंदर आ गया है या बंदर वहां पर है, यानी आप बंदर के होने का एहसास करा रहे हो। और जब कभी भी इस तरीके से किसी भी चीज का होना या ना होना बताया जाए, मान लिया आप मुझसे कहें सर आग, सर आग, I understand that I am hot, मैं हॉट हूं, आप भी हॉट हो सकते हैं, <laughs> लेकिन सर आग ऐसे नहीं हो सकता दोस्तों। आप कहेंगे there is a fire. ठीक ऐसे ही आप कहेंगे sir there is a monkey, there is a monkey. कहीं भी किसी भी चीज का होना या ना होना बताने के लिए English में हम देयर से सेंटेंसेस बोलते हैं। अब जैसे आपको कहना है कि English लैंग्वेज में दो तरीके के सेंटेंसेस होते हैं। There are two types of sentences in any language. There are two types of sentences in English language, right. अब हम बात करते हैं कि आप जिस रूम में बैठे हैं वहां क्या क्या है, तो सवाल भी कर सकते हैं, what's there in your room, what's there in your room, right. अब आप एक एक चीज को देखते जाइए। यदि चीज एक है तो आप कहेंगे there is, और यदि चीजें ज्यादा हैं तो आप कहेंगे there are. जैसे अब जिस रूम में आप बैठे हैं हो सकता है कि वहां पंखा हो, there is a fan in the room. आप देखिए कैसे बोल रहा हूं, there is a fan in the room. और आपको बताना है कि सर यहां पे दो ट्यूबलाइट्स भी हैं, तो अब की बार आपको कहना पड़ेगा there are, there are two tubelights. अब आप there are two tubelight नहीं कहेंगे, there are two tubelights, maybe there are two fans, हो सकता है कि वहां पंखे भी दो हों, there are two fans in my room. Well, there is a window in my room, there is a cooler in my room, there is a table and there are some chairs, there are some chairs, there is a bed, there is an almirah, there is an almirah, right. जब कभी भी हमें बताना हो भाई ये ए और एन कैसे आ गया, ये हम आने वाली क्लासेस में सीखेंगे। अभी हम बात कर रहे हैं किसी भी चीज का होना या ना होना। अब आपके रूम में जो कुछ भी है, मैं यदि आपको जहां पर मैं बैठा हूं यहां के बारे में बताऊं, there is a water jug and there is a light, there is a camera, there is a tripod and there are some windows, there are some doors, there are some tubelights and boards and there is a fan, there is an air conditioner, right. आपने देखा कि हम कैसे बोल रहे हैं, there is and there are. अब आप इसे कहीं भी यूज कर सकते हैं। कोई आपसे पूछने लगे what's there in your house, well I have a small house. भाई आप ऐसे ही नहीं बोलेंगे there are three rooms, आप एक सिस्टम से बोलेंगे I have a small house and there are, and there are three rooms, there are three rooms. अब आप हर सेंटेंस में देयर नहीं बोलेंगे। कैसे आपका प्रेजेंटेशन अच्छा होना चाहिए। Well there are three rooms A drawing room, a bedroom and a guest room, या फिर दो बेडरूम है, there are two bedrooms and a drawing room, and there is a kitchen, there is a toilet, there is a bathroom and there is a lobby. यदि बाहर कुछ और है जहां पर कार वार खड़ी करते हैं, खुली जगह आपने छोड़ी है, there is a porch, there is a front yard. यदि आपने उसमें आगे खाली जगह छोड़ी है, खुली जगह छोड़ी है, there is a front yard and there is a staircase. जीने को English में कहते हैं staircase. There is a staircase in my house. That's all on the first floor या फिर ग्राउंड फ्लोर। भाई अमेरिकन English और ब्रिटिश English में थोड़ा थोड़ा अंतर है। ब्रिटिश English में इसे हम कहते हैं ग्राउंड फ्लोर, जो जमीन पे होता है उसे ग्राउंड फ्लोर कहते हैं और ऊपर वाले को हम फर्स्ट फ्लोर कहते हैं। लेकिन अमेरिकन English में जो जमीन पे बना होता है उसे फर्स्ट फ्लोर कह देते हैं और जो उसके ऊपर बना होता है उसे वो कह देते हैं सेकेंड फ्लोर। तो आप डिसाइड कर लीजिएगा whether you want to speak American English और British English. Well, both are commonly used, right? So that's all on the first floor. ये पहले फ्लोर पर है। अब आप सेकेंड फ्लोर की बात करें, uh, that's all on the first floor, and, uh, on the second floor there is one room, a toilet and there is some open area. In the front there is a terrace, आगे खुली छत है, टेरेस खुली छत, राइट। तो दोस्तों ये तो हमने अपने घर के बारे में बताना सीख लिया। अब यदि मैं आपसे कहूं tell me something about your house, you can easily tell, well I have a small house and there are three rooms and blah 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 blah. जो भी चीजें आपके घर में हैं सोचते जाइए और there is there are के साथ उन्हें बोलते जाइए। जब आप फिनिश करेंगे तो आप कहेंगे that's all in my house, that's all in my house. अब यदि कोई आपसे कहे tell me something about your college, tell me something about your school, tell me something about your city, तब भी आप ऐसे ही शुरू करेंगे, well I have a small city या my city is a small city, I live in a small city. मतलब sentence का जो, uh, जो आपका प्रेजेंटेशन है वो थोड़ा स्मूथ होना चाहिए। Well, I live in Delhi and Delhi is the capital of India. Uh, well, there are so many markets and there are so many museums, there are so many temples and blah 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 blah. अब आप सोचते जाइए, suppose you live in Meerut, तो आप कैसे बताएंगे? Well, I live in a very famous city of UP and the name of my city is Meerut. Well, in Meerut there are many nursing homes, there are many universities and so on. बस सोचते जाइए और बोलते जाइए, that's all in my city. जब आप इसे खत्म करेंगे, यदि आप अपने स्कूल के बारे में बताएं, well, I study in SBM Public School या फिर I study in SSV Inter College या I study in SSV PG College and there are अब आप खुद सोचिए कि वहां क्या है। There is a playground, there are many classrooms, there is a staff room, there is a principal's room, there is well an auditorium and there is a library and blah blah, that's all. जब आप फिनिश करेंगे तो दैट्स ऑल बोलना मत भूलिएगा। तो दोस्तों ये था देयर का यूज। जब कभी भी हम किसी भी चीज का होना या ना होना बताना चाहते हैं तो there is and there are. यदि आप इसे पास्ट में लेके जाएं तो आप कहेंगे there was, there were. Suppose करिए आप बड़े हो गए हैं और कोई आपसे पूछे tell me something about your college, तो आप कैसे स्टार्ट करेंगे? Well, I studied in SSV degree college and there was, there was, there was a big playground, there was an auditorium and there were, there were 20 classrooms, there were 100 classrooms, there was a big library and that's all. That's all about my college. या फिर आप केवल कॉलेज के ही बारे में बात कर रहे हैं, that was everything in my college. तो अब आप अपने हिसाब से इसे तैयार कर लीजिए और अपने कमेंट्स में जब कभी भी आपको प्रैक्टिस करना है तो बोलकर प्रैक्टिस कीजिए, चाहे तो व्हाट्सएप पर रिकॉर्ड करिए, अपने फ़ोन में रिकॉर्ड करिए, उसे बार-बार सुनिए, उसे बार-बार सुनिए, इससे आपका कॉन्फिडेंस बढ़िया होगा और आपको, अ, रिवाइज भी हो जाएगा। या फिर आप उसे लिखकर प्रैक्टिस करिए। यहाँ कमेंट्स में कुछ ना कुछ बताना, अपने घर के बारे में बताइए, tell me something about your house, tell me something about your office, tell me something about your bag even, right. आप जो चाहें कमेंट्स में मुझे बताते रहिए। और यदि आप किसी स्पेशल टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं तो मुझे कमेंट्स में जरूर बताइए, मैं कोशिश करूंगा कि उस स्पेशल टॉपिक को अपने वीडियोस में कवर कर सकूं। यदि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो इसे अभी लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और यदि आपने चैनल को अभी भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करिए और बाकी सारे वीडियोस लेसन 1 से लेसन 2, लेसन 3, लेसन 4 सारे लेसन देख डालिए और आप घर बैठे-बैठे अच्छे से अंग्रेजी बोलना सीख जाएंगे। न केवल अंग्रेजी बोलना सीख जाएंगे, लिखना, पढ़ना, सुनना, समझना भी सीख जाएंगे। सो दोस्तों, आपके इतने प्यार के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद। मिलते हैं आपसे फिर एक नई क्लास में। Thank you.